डायविटीज एक स्थाई रोग है यानि ऐसी विमारी जो लंबे समय तक रहे और पूरी तरीके से ठीक होने में मुश्किल है जब खून में ग्लुकोज की मात्रा बढ़ने लगती है जो कि डायविटीज का मुखे कारण बनता है डायविटीज होने के कारण पहला इंसूलिन की कमी दूसरा परिवार में किसी वेक्ती को डायविटीज हो तो होना तीजना बढ़तियूम चौता हाई कोलेस्ट्रोल लेबर चौत पच्वा एक्सरसाइज ना करने की आदाथ छठा हर्मोन्स का संतुलन साथमा हाई ब्लोड प्रेशर आठमा खान पान की गलत आते और डायविटीज के सबसे समाने लक्षन में है बार बार पिसाब आना तेज प्यास वा भूक लगना बजन बढ़ना या आस समाने कम होना ठकान कट या घाव लगने पर उनका जल्दी ठीक ना होना उनका पक जाना पुरुशन में योन सम्मदी समस्यां और हाथ पैर में गुदगुदी महसूस होना और उनका सुन होना ये सब डायविटीज के